हेलो दोस्तों, मेरा नाम ईशेंदु है एंड welcome to Simplicrack. दोस्तों, current affairs के सीरीज में आज हम लोग एट्थ मई से लेके फोर्टीन्थ मई यानी कि मई वीक टू के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उसको देखेंगे। दोस्तों, वीक वन की वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो गई है और सिमिलरली अभी वीक थर्ड भी आएगी और वीक फोर्थ भी आएगी, ठीक है। तो चलिए हम लोग वीक टू के current affairs को देख लेते हैं। मई वीक टू शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। Which country is home to the world's deepest blue hole Taam Ja blue hole? कौन सा देश दुनिया का सबसे गहरे blue hole Taam Ja blue hole का घर है? अब अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो आपके अंदर में ये सवाल आ रहा होगा, जो ब्लू व्हेल तो सुना है, ब्लू होल क्या होता है, तो वो भी बताएंगे क्या होता है। देखो, इसका सही उत्तर है दोस्तों मेक्सिको। अब समझते हैं जो ये ब्लू होल होता क्या है। देखो दोस्तों, ये एक तरीके का ज्योग्राफिकल फॉर्मेशन है, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हो। समझो ये ओशन है, समंदर है, और ये समझो एक तरीके से लैंड मास है, ठीक है। और जी ये लैंड मास का जो ऊपर वाला हिस्सा जो है वो लाइमस्टोन का बना हुआ है। पानी पड़ते ही ये घुल जाएगा और घुल जाएगा तो एक तरीके से ये सिंक डेवलप होता चला जाएगा, जिसको सिंक होल कहते हैं ना, सिंक होल, वो डेवलप होता जाएगा, ठीक है। तो हाल ही में पता चला है साइंटिस्ट्स के द्वारा जो तामजा ब्लू होल जो है कहाँ पे है, तो ये यूकैटन पेनिनसुला इन मेक्सिको, वहां पे ये सबसे डीपेस्ट फाइंड हुआ है। कब कब पता चला? तो मई में ही पता चला। तो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। देखो दोस्तों, ऐसा है तो चारों तरफ पानी तो है, लेकिन यहाँ पे आप समझो लाइमस्टोन था जो कि डिसॉल्व हो गया और जाके इसका सेडिमेंट नीचे आके यहाँ पे बैठ गया, यहाँ के बैठ गया, डिपॉजिट हो गया, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे देखते हैं। Which Indian state launched the School on Wheels initiative to provide education to the students in the relief camps? किस भारतीय राज्य ने राहत शिविरों में छात्रों को शिक्षा प्रदान करने के लिए स्कूल ऑन व्हील्स की पहल शुरू की? आसाम, बिहार, मणिपुर, नागालैंड। दोस्तों इसका सही उत्तर है मणिपुर। और ये जो सवाल है यहाँ पे राहत शिविर देख के, रिलीफ कैंप देख के आप अंदाजा लगा सकते थे जो ये मणिपुर का ही हो सकता है, तो जो कि सही है। एक्चुअली में मणिपुर अभी वायलेंस से जूझ रहा है। क्या कारण है वायलेंस का वो समझा देता हूँ। उससे पहले आप थोड़ा सा स्कूल्स ऑन व्हील्स को समझो। ऐसा है जो वहाँ के गवर्नर जो है ना, उनका नाम है अनुसुईया उइकी, और इन्होंने क्या किया है, जो बच्चे रिलीफ कैंप में है, वहाँ पे स्कूल ऑन व्हील्स की शुरुआत की है ताकि इनकी पढ़ाई जो है वो कंटिन्यू हो सके। दोस्तों आपको बता दें जो कोविड जो आया था इसमें बहुत सारे बच्चों के पढ़ाई का नुकसान हुआ, ठीक है, और इसके लिए सरकार की पहल इसको कवर अप करने के लिए उतनी तो मुझे नहीं दिख रही, ठीक है। लेकिन जब इस बार टेंथ का रिजल्ट आया है, ट्वेल्थ का रिजल्ट आया है, तो ये जानकारी हुई है जो बच्चों को जितने मार्क्स आने चाहिए थे उतने नहीं आए हैं। कारण क्या है तो कोविड इफेक्ट साफ देखने को मिला है। तो अब मणिपुर में तो हिंसा हो रही है, तो वहां पे बच्चे जो हैं, जो आने वाले भविष्य हैं, उनकी जिम्मेदारी कौन लेगा? उनकी पढ़ाई नहीं रुकनी चाहिए। तो उसके लिए स्कूल्स ऑन व्हील्स स्टार्ट किया गया है, वहां के गवर्नर ने इनॉग्रेट किया है इस चीज को, तो अच्छी चीज है ये। अब थोड़ा सा मणिपुर के एथनिक क्लासेस को समझ लेते हैं। तो सिंपल है, ऐसा है, शायद आपको जानकारी हो तो मणिपुर की बनावट इस तरीके से है, जो समझो बीच में एक फुटबॉल फील्ड की तरह आप समझ लो, एक एक गोला, और ये आप समझो ये दर्शक जहां बैठते हैं बड़ा सा ये गोला, ठीक है। डिफरेंस ये है जो ये फील्ड थोड़ा छोटा है और जो आपको जो दर्शक दीर्घा जिसको कहते हैं जहाँ पे ऑडियंस बैठती है वो बड़ा है। कहानी क्या है ये समझो, यहाँ पे रहते हैं मैती ट्राइब, ठीक है, मैती ट्राइब, यहाँ पे कुकीज एंड नागा, इन्हीं के बीच में एक तरीके से रिप्रेजेंटेशन को लेके क्लैश होता रहता है। अब ये जो मैती हैं इनका पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन बहुत ही हाई है, कुकीज एंड नागाज जो हैं उनका लो है। ये हिल एरियाज में रहते हैं, ये हिल एरिया हो गया और ये इम्फाल रीजन हो गया, बीच का पार्ट है, ठीक है दोस्तों। अब अब कहानी कुछ इस प्रकार है, जो वहां पे कोर्ट ने फैसला दिया जो मैती को भी आपको शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिलेगा। इसके कारण कुकीज एंड नागाज नाराज हो गए। उनके हिसाब से ये है जो तुम शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा दोगे तो जो भी बेनिफिट्स इससे मिलेंगे वो बेनिफिट्स लाओगे कहाँ से, वो तुम हमारे हिस्से से लेके आओगे, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्लैश बढ़ता चला गया, ठीक है। अब ये मैतीज जो है वो बेसिकली हिंदूज हैं, ज्यादातर हिंदूज हैं, ठीक है। कुकीज में क्रिश्चियंस हैं ज्यादातर, ठीक है। तो यही है कहानी, और इसी के बीच में ये दोनों आपस में लड़ते रहते हैं, यही कहानी है। और इसी के कारण से वहां पे एक तरीके से एथनिक क्लैश देखने को मिलता है, ठीक है। अभी सरकार इसको ढंग से तो सुलझा नहीं पाई है। कारण क्या है, जो ये बार बार इरप्ट होता है। और हाल ही में जब सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट कह रहा हूँ, कोर्ट का ही वहां का जो फैसला आया था, जो वहां पे शेड्यूल्ड ट्राइब का दर्जा मिलेगा मैतीज को, तो इससे और भी विवाद बढ़ गया। तो यही कहानी है। Okay, what is choline recently seen in news? हाल ही में खबरों में देखी गई कोलिन क्या है? Nutrient, pesticide, virus, invasive plant. दोस्तों ये है न्यूट्रिएंट। अब इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, उससे पहले एक स्टोरी सुन लो। हुआ क्या था, जो मैं गया था किसी व्यक्ति के लिए एल्जाइमर्स की दवा लाने के लिए। एल्जाइमर्स क्या होता है दोस्तों, तो एक तरीके की मानसिक बीमारी है जिसमें बूढ़े लोग जो होते हैं उनकी याददाश्त धीरे-धीरे कमजोर होती चली जाती है, ठीक है। उनका जो ब्रेन होता है वो धीरे-धीरे कमजोर हो, पड़ता चला जाता है, ठीक है। तो उसमें मैंने एक दवा देखा जिसका नाम था सिटिकोलाइन। फिर इसके बारे में मैंने पढ़ा तो पता चला ये जो कोलाइन है वो एक तरीके से न्यूट्रिएंट है। किसके लिए? तो ब्रेन के लिए, है ना। तो यहीं से मुझे पता चल गया था ये basically what is choline recently seen in news, ये न्यूट्रिएंट है। अब ये न्यूज में किस लिए है वो समझो, ठीक है। और आपको बता दें जो सिटिकोलाइन जो है, जो अमेरिका वगैरह में मैंने देख मतलब पढ़ा, जो वहाँ के जो फूड्स होते हैं ना, प्रोसेस्ड फूड्स, उसमें कोलाइन मिलाया जाता है ताकि बच्चों का विकास हो सके, बच्चों का मानसिक विकास हो सके, बूढ़ों का भी दिमाग ठीक से चलता रहे। चलिए अब ये न्यूज़ क्यों बना वो समझते हैं। ऐसा है, जो रिसर्चर्स ने फाउंड किया है, जो F L V C R two एक तरीके का जो प्रोटीन होता है वो आपको समझो जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स दिमाग के पास पहुंचाता है। कोलाइन, कोलाइन जो है वो दिमाग के पास पहुंचाता है, ठीक है। और ये कोलाइन बनता कहाँ पे है? तो हमारे लिवर में बनता है, ठीक है, मेटाबॉलिक प्रोसेस में। अब जिनके डाइटरी इनटेक कम है, जैसे मीट, फिश, डेयरी, एग्स, ये स, यहाँ पे ये सब रिच सोर्स हैं। आ, आप समझो सोर्स क्या है जो आप समझो ये रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए हैं। अगर इनकी रिक्वायरमेंट मीट नहीं होती है तो फिर आप सप्लीमेंट्स के थ्रू कोलाइन ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। Which country is planning to use orangutan diplomacy to address concerns about the environmental impact of palm oil production? कौन सा देश ताड़ के तेल उत्पादन में पर्यावरणीय प्रभाव के बारे में चिंताओं को दूर करने के लिए ओरंगुटान कूटनीति का उपयोग करने की योजना बना रहा है? दोस्तों इसका सही उत्तर है मलेशिया, और इसके बारे में आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा क्या है कहानी वो समझो। ये जो ओरेंगोटैन डिप्लोमेसी है ये मलेशिया की स्ट्रेटजी है जिसमें वो लोग आ, ये जो ओरेंगोटैन टैन है ये बेसिकली क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ठीक है। क्रिटिकली इंडेंजर्ड कौन आ, बताता है? तो आईयूसीएन, ठीक है दोस्तों, international union of conservation of nature, इसने बताया जी क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, मतलब विलुप्त होने के कगार पे है। अब मलेशिया ने क्या किया है, उन्होंने कहा है जो भी हमसे पाम ऑयल खरीदेगा हम उसको ओरेंगोटेन देंगे। और ये बात आई कहाँ से? तो ऐसा है जो इसने सीख लिया चाइना से। चाइना क्या करता है, जो भी देश उससे ट्रेड करता है या फिर फ्रेंडली रिलेशन में होता है वो उसको पैंडा देते हैं, ठीक है। तो उन्होंने कहा चलो हम भी ओरेंगोटेन देंगे। और लेकिन बेसिकली इशू क्या है, ये कंजर्वेशन वगैरह क्या है, ये आपको समझना पड़ेगा। देखो दोस्तों ऐसा है, जो मलेशिया, इंडोनेशिया, इन सभी पे आपको इल्जाम लगता आया है जो आप रेन फॉरेस्ट को तबाह करके वहां पे आप पाम उगा रहे हो ताकि आप पाम ऑयल बेच सको। इससे बहुत ही भारी नुकसान होता है इन्वायरमेंट को।
ठीक है, तो एक तरीके से मुंह छुपाने के लिए इन्होंने ये ओरेंगोटेन डिप्लोमेसी अपनाई है, जो वो कह रहे हैं देखो भाई ऐसा है जो हम लोग क्रिटिकली इंडेंजर्ड जो स्पीसीज है उसको बाकी के नेशंस को दे रहे हैं, ये दिखाने के लिए जो हम बायोडाइवर्सिटी के लिए कंसर्न्ड है। ठीक है दोस्तों, तो ये कहानी है। आपको बता दें मलेशिया और Indonesia largest exporter of palm oil. ठीक है, ये आपको सबसे ज्यादा पाम ऑयल एक्सपोर्ट करते हैं। पाम ऑयल क्या हुआ? जो पाम ट्री से निकाला गया ऑयल है। और आपको बता दें पाम ऑयल है होता है सस्ता, और सस्ता होने के कारण आपको एडल्ट्रेशन इससे मतलब इससे इस्तेमाल से एडल्ट्रेशन में बढ़ावा दिया जाता है। जैसे मान लो आप कहीं पे जाते हो सरसों का तेल खरीदने के लिए, तो फिर वो क्या करेंगे, सरसों के तेल में पाम ऑयल मिला देंगे और आपको कहेंगे जो ये सरसों का तेल है, और इसमें एसेंस मिला देंगे सरसों का। ठीक है, तो इस तरीके से धांधली की जाती है। क्यों? तो पाम ऑयल सस्ता होता है। पाम ऑयल का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? लगभग हर जगह होता है। बिस्किट जो आप खाते हो उसमें पाम ऑयल होता है। फिर आपको आम, बिस्किट के साथ साथ एडल्ट्रेशन वगैरह में तो देखने को ही मिलता है क्योंकि सस्ता होता है। अपार्ट फ्रॉम दैट जो लिपस्टिक महिलाएं लगाती हैं वो उसमें भी पाम पाम ऑयल होता है। जो आपको क्रीम्स जो होते हैं, फेस क्रीम वगैरह, उसमें भी पाम ऑयल का इस्तेमाल होता है। सस्ता होने के कारण इसको जगह जगह इस्तेमाल किया जाता है। अपार्ट फ्रॉम दैट एक और चीज जान के आपको आश्चर्य लगेगा, आप जो आइसक्रीम खाते हो किसके क्वालिटी वाल्स वगैरह ये वो वो बेसिकली आइसक्रीम होते ही नहीं है, वो होते हैं डेजर्ट। क्या होते हैं? डेजर्ट। उन पे आप वो आइसक्रीम नहीं लिख सकते। कारण क्या है, जो आइसक्रीम लिखने के लिए हंड्रेड परसेंट मिल्क का बना होना जरूरी है, लेकिन ये जो क्वालिटी कंपनी हो गई या फिर और भी जो आइसक्रीम मेकिंग कंपनी है वो लिखते हैं इसको डेजर्ट, और उस पर उनको मेंशन करना पड़ता है जिन्होंने कितना परसेंट पाम ऑयल का इस्तेमाल किया। सिर्फ अमूल, मदर डेयरी, ये लोग फुल मिल्क का इस्तेमाल करते हैं आइसक्रीम बनाने में। और अपार्ट फ्रॉम दैट और भी जो लोकल जो मिल्क कंपनीज हैं, जैसे सुधा बिहार में है और नंदिनी है कर्नाटका में, तो वो लोग इस्तेमाल करते हैं और अ, इसको मिल्क को, और वो फुल आइसक्रीम के कैटेगरी में आता है। लेकिन अ, जो क्वालिटी वॉल्स हो गए, क्रीम बेल हो गए, वो लोग पाम ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। इसके कारण उनको उस पर मेंशन करना पड़ता है जो वो कितना पाम ऑयल का इस्तेमाल करते हैं, और ये सेहत के लिए हानिकारक होता है। तो ये जानकारी आपको हमने बता दी। Pyrenees Mountains recently seen in news form a natural border between which two countries? Pyrenees पर्वत हाल ही में खबरों में किन दो देशों के एक प्राकृतिक सीमा बना, अ, बनाते हैं? दोस्तों इसका सही आंसर है स्पेन एंड फ्रांस। और ये हमने जब हमारा जो स्टैटिक जीके का कोर्स है उसमें स्टैटिक ज्योग्राफी में ये सारी चीजें अच्छे से बताई गई हैं। अब ये बात है जो ये न्यूज में आया क्यों, तो ये न्यूज आया में आया इसलिए क्योंकि जो चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं जी जिनपिंग, उनको लेके फ्रेंच प्रेसिडेंट वहाँ पे पहुँचे बॉर्डर पे और वहाँ पे एक तरीके से प्राइवेट टॉक किया और इस कारण से ये न्यूज में आ गया। ठीक है, और ये स्पेन एंड फ्रांस का बॉर्डर है पायरेनीज। पायरेनीज बेसिकली माउंटेन्स है, जैसा कि आप यहाँ पे इमेज, इमेज में देख सकते हो, फोल्ड माउंटेन है। In which state did Election Commission successfully conducted voting at the highest polling booth? किस राज्य में चुनाव आयोग ने उच्चतम मतदान केंद्र पर सफलतापूर्वक मतदान आयोजित किया? दोस्तों इसका सही उत्तर है महाराष्ट्र। आपके पास ऐसे ऑप्शन हैं जो आप, अ, अंदाजा लगा सकते हो, लेकिन अगर यहाँ पे ऊंचे-ऊंचे, अ, माउंटेनियस मतलब हिली एरियाज को अगर दे दिया जाए ऑप्शन में तो कंफ्यूज हो सकते हो। तो महाराष्ट्र में ये कहाँ से आ गया वो मैं आपको बताता हूँ। देखो दोस्तों, ये देखो किस तरीके से ऊंचाई से पे ये चढ़ा जाता है। ठीक है, तो इलेक्शन कमीशन ने ये एक तरीके से सक्सेसफुल वोटिंग प्रोसेस को अचीव किया है। और ये कहाँ पे, तो ये रायेश्वर फोर्ट बारामती महाराष्ट्र में, और जो कि चार हजार चार सौ इक्यानवे, four thousand four hundred ninety one feet ऊपर है। और ये इस लोकसभा इलेक्शंस में उन्होंने वहाँ पे जाके चुनाव कंडक्ट कराया, जहाँ पे कुल 160 वोटर्स थे। किस तरीके से चुनाव कंडक्ट कराए, तो थ्रू ईवीएम्स एंड वीवीपैट। वीवीपैट क्या होता है, तो voter verifiable paper audit trail. देखो, अ, थोड़ा सा आप ये समझ लो जो किस तरीके से बनावट होता है जब आप वोटिंग करने जाते हो, तो देखो ऐसा होता है, जो इस तरीके से एक ईवीएम होता है, इसमें टोटल 16 कॉलम बटे होते हैं। यहाँ पे आपको उम्मीदवार के नाम लिखे होते हैं और उनकी फोटोग्राफ लगी होती है और यहाँ पे इलेक्शन सिंबल लगा होता है। ये हो गया आपका ईवीएम। ये कनेक्टेड होता है एक मशीन से जिसको कहते हैं सीयू, यानी कि कंट्रोल यूनिट। यहाँ पे एक अधिकारी बैठता है, वो एक बटन दबाता है जिस पर रेडी लिखा हुआ होता है। वो दबाने के बाद यहाँ पे भी रेडी का बटन दिखता है, ये एक्टिव हो जाता है और आदमी जाता है और अपने हिसाब से बटन दबा के चला जाता है जिस पार्टी को वोट देना है। और वोट रिकॉर्ड कहाँ होता है, तो इस सीयू में रिकॉर्ड होता है। सीयू से कनेक्टेड होता है एक मशीन जिसका नाम है voter verifiable paper audit trail. ठीक है, ट्रेल, ट्रायल नहीं ट्रेल। ठीक है, तो वो voter verifiable paper audit trail क्या होता है, तो ये बेसिकली जब ये कोई बटन दबाता है तो ये वेरीफाई करने के लिए जो उसने सही व्यक्ति को वोट दिया, इससे एक पर्ची निकलती है और यहाँ पे थोड़ी देर के लिए, कुछ सेकंड के लिए यहाँ पे आपको दिखती रहेगी, फिर ये पर्ची इसमें जाके स्टोर हो जाती है। तो वो पर्ची दिखाती है उम्मीदवार का नाम, उम्मीदवार की संख्या और उम्मीदवार का सिंबल। और अभी जो वीवीपैट का जो स-, अ, मशीन का जो वर्जन चल रहा है वो है एम थ्री वर्जन। ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में आता है दोस्तों, इसे आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो ये हमने आपको voter verifiable paper audit trail के बारे में बता दिया। महाराष्ट्र में जो सबसे ऊप-, सबसे ऊँचा एलिवेशन पे रायेश्वर फोर्ट बारामती महाराष्ट्र में जो, आ, बूथ बना हुआ था उसके बारे में मैंने बता दिया। ठीक है।
Who recently became the first Indian bowler to achieve 350 T20 wickets? हाल ही में 350 टी20 विकेट हासिल करने वाले पहले भारतीय गेंदबाज कौन बने? दोस्तों ये बने बुमराह, युजवेंद्र चहल जी। ठीक है दोस्तों, तो ये आपको पता होना चाहिए। युजवेंद्र चहल जी जो हैं वो क्या है? तो लेग स्पिनर हैं। कहाँ से? तो राजस्थान रॉयल्स के। और इन्होंने ऐसा किया है जो 350 टी ट्वेंटी क्रिकेट विकेट लिया है किसमें? टी ट्वेंटी क्रिकेट में। ठीक है, और आईपीएल 2023 का विनर कौन था? Chennai Super King, which became India's first sports unicorn. अब ये क्या होता है? तो देखो समझो ऐसा है, जो इसके शेयर फ्लोट हो रहे हैं मार्केट में, India cements major stake holder है। ठीक है, तो अभी प्रॉफिट में गया है कितना, अराउंड टोटल इसका जो वैल्यूएशन है 7600 करोड़ का है। ठीक है, तो इंडिया का पहला स्पोर्ट्स यूनिकॉर्न कौन है? तो चेन्नई सुपर किंग्स। इससे भी सवाल आ सकते हैं, तो इसको आपको दिमाग में रखना है। ICC cricket T twenty world cup 2024 कहाँ पे होगा? West Indies and United States में। ये हमने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था। ठीक है, कब से कब कब? तो जून 1 से लेके जून 29, यानी कि जून 1 से जून 29। What is the causative agent of West Nile fever recently in news? West Nile बुखार का प्रेरक एजेंट क्या है, हाल ही में खबरों में आया है। दोस्तों इसका प्रेरक एजेंट ये है आपको वायरस, ये वायरस के द्वारा फैला जाता है। और इसको कैरी कौन करता है? तो मॉस्क्यूटो। कौन सा? तो क्यूलेक्स। ये आपको पता होना चाहिए। थोड़ा सा और समझते हैं। ऐसा है, the causative agent of the West Nile fever, the West Nile virus WNV, a single stranded RNA virus belonging to the Flaviviridae family. ये है आपको वायरस की कहानी। ठीक है, किसके द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है? तो क्यूलेक्स मॉस्किटो के द्वारा, जैसा कि हमने बता दिया। ठीक है, और ये आपको, ये तो मच्छर जो है वो तो वेक्टर है, वो कैरी करते हुए चलता है। ठीक है, लेकिन ये आपको रिजर्वोर कौन है, कहाँ से आता है ये? तो बर्ड्स जो है ना, वो बेसिकली कहा जाता है, बर्ड्स जो होते हैं उनके अंदर में ये वायरस जिंदा रहता है और बर्ड्स भी जिंदा रहता है। तो समझो एक तरीके से ये रिजर्वायर का काम करता है। मच्छर जाएगा, इसको काटेगा, फिर इंसान को काटेगा, इंसान को West West Nile virus, West Nile fever हो जाएगा। अगर फीवर हो गया तो क्या क्या होगा? तो फीवर हो गया, हेडेक हो गया, बॉडी एक हो गया, ठीक है, और कुछ न्यूरोलॉजिकल डिजीज भी देखने को मिलते हैं। और हमारे यहाँ कहाँ पे ये उखड़ गया, मतलब कहने का मतलब ये कहाँ पे सामने आ गया, तो जैसा कि लोग एंटिसिपेट कर सकते हैं, केरला, निपा भी वहीं से शुरू हुआ। ठीक है, क्यों? यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी हाई है, इसके कारण ऐसा हो सकता है। जो मच्छर भी वहां मिल जा रहा होगा, वो बर्ड जो रिजर्वोर है वो भी मिल जा रहा होगा, और काटने के लिए आदमी भी मिल जा रहा होगा। तो इसी कारण से केरला में ये फिर से आउटब्रेक देखने को मिला है। ठीक है, और इसका ट्रीटमेंट क्या है? तो आपको पता है जो वायरल बीमारियां होती है ना, उसका ट्रीटमेंट बहुत ही कम होता है।
कुछ एंटीवायरल मेडिसिन होते हैं, उसके कारण आप सिम्टम्स को थोड़ा सा सप्रेस कर सकते हो, लेकिन वो फुल्ली क्योर तभी होगा जब आपके बॉडी में उसके खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता बनती जाएगी। ठीक है, तो ये लगभग सभी वायरल डिजीजेस की कहानी है। Which country leads global remittances surpassing hundred billion, uh, hundred billion dollars mark in 2022? देश का कौन सा देश 2022 में 100 बिलियन डॉलर के निशान को पार करते हुए वैश्विक प्रेषण का नेतृत्व करता है? दोस्तों ये हमारा इंडिया है। क्या होता है रेमिटेंस वो समझो। ऐसा है जो आप चार आदमी की फैमिली हो, ठीक है, घर के जो मुखिया हैं वो बाहर चले जाते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं क्योंकि यहाँ पे काम नहीं है, और ये पहुँच जाते हैं दूसरे कंट्री में और दूसरे कंट्री से आपको पैसा भेजते हैं। ठीक है, किसमें भेजते हैं? तो ये तो भेजेंगे आपको डॉलर में, क्योंकि डॉलर यूनिवर्सल एक्सचेंज में काम आता है। और फिर आपको मिलेगा करेंसी किसमें? तो इंडियन रुपी में। तो जब भी ये चीजें होंगी तो ये डॉलर जो है वो भारत देश को के डॉलर का जो समझो रिजर्व है उसको मौजूद, अ, मजबूत करेगा। ठीक है, तो यही कहानी है। तो इसी को कहते हैं रेमिटेंस। ठीक है, तो इंडिया आप समझो ये टॉप पे है। एक बार लिस्ट भी देख लो, India leads global inbound remittance, ठीक है, 2015 और ये 2022 का आंकड़ा देख लो। 2015 में 68.9% और अभी जो है 111.2%। आप समझ जाओ, ये परसेंट नहीं है, ये नंबर है, in billion US dollars, sorry. ठीक है दोस्तों, तो अब ये डेटा कहाँ से आया? तो World Bank via World Migration Report, UN World Migration Report. ठीक है, तो इसको आपको पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, Which, uh, state recently launched Pirul Lao Paise Pao campaign to prevent forest fires in a state? किस राज्य ने हाल ही में रा, अ, राज्य में जंगल की आग को रोकने के लिए पिरुल लाओ पैसे पाओ अभियान का शुरुआत किया या फिर शुरू किया? तो राइट आंसर इज उत्तराखंड। कहानी क्या है वो समझो। ऐसा है जो वहाँ पे होता है पाइन ट्री, पाइन ट्री गर्मी के कारण जाता है सूख और इसके पत्ते नीचे झड़ते हैं। फिर आंधी आती है, पेड़ से पेड़ टकराते हैं, चिंगारी निकलती है, आग लग जाता है, आग लगने से फौ- जंगल तबाह हो जाते हैं। हाल ही में नैनीताल में बहुत बड़ा भीषण फायर देखने को मिला था। तो फिर सरकार ने कहा जो चलो एक काम करते हैं, जो ये जो आपको नीचे जो दिख रहा है येलो येलो, यही तो जलता है ना बेसिकली। तो इसको अगर गवर्नमेंट लेके आएगी, अ, वो जो वहाँ के जो लोग हैं वो लेके आएँगे सरकार के पास, तो सरकार उसको पैसा देगी। कितना वो देखो, रुपीज फिफ्टी पर केजी और पाइन ट्री लीव्स कलेक्शन, है ना। और एक तरीके से वहाँ पे एक सप्लाई चेन बनाया गया है, ठीक है, ब्लॉक लेवल पे, तहसील लेवल पे, ताकि आपको ये जो पिरुल है, पिरुल का मतलब ड्राइड लीव्स है, वो आगे पहुँचाया जा सके ताकि जंगल में आग को रोका जा सके। Agenda 2063 recently seen in news is related to which organisation? हाल ही में खबरों में देखा गया एजेंडा 2063 किस संगठन से संबंधित है? दोस्तों ये है अफ्रीकन यूनियन से संबंधित और ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि जिस तरीके से ये एजेंडा 2063 हो गया या फिर कोई और भी एजेंडा हो गया वो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में देखने को मिलता है। क्या है ये वो भी समझ लो। ऐसा है जो एजेंडा 2063 जो है अफ्रीकन यूनियन का एक तरीके से डेवलपमेंट गोल का आउटलाइन है। किसके लिए? For the next five decades decades यानी कि 50 सालों के लिए। आपको बता दें पीएम मोदी जो हैं उन्होंने भी अपना एक एजेंडा बनाया हुआ है। देखते होंगे जब भी न्यूज में आएँगे तो 2047 की बात करेंगे, है ना? कुछ भी हो तो 2047 का एग्जाम्पल देते हैं, है ना? पता है जो उनको, जो ये आज़ादी के जैसे ही 100 वर्ष पूरे होंगे तो हमारे उसके लिए एक एजेंडा हो गया, हम अपने भारत को किस तरीके से देखना चाहते हैं आफ्टर 100 ईयर्स। तो उन्होंने भी एक तरीके से एजेंडा सेट कर रखा है। अपार्ट फ्रॉम दैट नीति आयोग जो है, नीति आयोग, सॉरी मैं टेढ़ा लिख रहा हूँ, मुझे लगता है बोर्ड टेढ़ा है इसके कारण। हाँ, नीति आयोग जो है उन्होंने भी अपना एक एजेंडा बना रखा है, विजन बना रखा है, ठीक है, विजन 50 सालों के लिए। इसी तरीके से विजन बनता है और एजेंडा 2063 जो है वो अफ्रीकन यूनियन का विजन है। और इसमें है क्या वो भी समझ लो। अफ्रीकन यूनियन अगले 50 सालों में जो economic prosperity, human capital development हासिल करना चाहता है, पीस एंड सिक्योरिटी हासिल करना चाहता है, पैन अफ्रीकन यूनिटी हासिल करना चाहता है, जेंडर इक्वालिटी हासिल करना चाहता है, इन्हीं सब चीज़ों पे बेसिकली फोकस किया गया है, ठीक है। अफ्रीकन यूनियन है क्या? तो ये टोटल जो अफ्रीका के जो 50 मेंबर स्टेट्स हैं उन्होंने मिलकर अफ्रीकन यूनियन बनाया है और ये पीस, यूनिटी, प्रॉस्पेरिटी को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया है। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो अदिस अबाबा इथोपिया में, ठीक है। तो अब एक और चीज समझ लो, जो हाल ही में हमारे यहाँ क्या हुआ था, जी ट्वेंटी समिट हुआ था। और जी ट्वेंटी समिट में क्या हुआ था, भारत ने अच्छी खासी पैरवी की थी, इसके कारण अफ्रीकन यूनियन को भी इसमें शामिल किया गया है। अब ये जी ट्वेंटी प्लस वन यानी कि अफ्रीकन यूनियन भी आ गया है, परमानेंट मेंबर बन गया है, ठीक है दोस्तों। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है तो इसको आपको पता होना चाहिए। Widal test recently seen in news is associated with which disease? हाल ही में खबरों में देखा गया वाइडाल टेस्ट किस बीमारी से जुड़ा हुआ है? दोस्तों ये टाइफॉइड से जुड़ा हुआ है, ठीक है, आपको पता होना चाहिए। अब ये जो वाइडाल टेस्ट है ये बेसिकली डायग्नोस्टिक्स टूल है किसके लिए? तो टाइफॉइड फीवर के लिए। होता किस चीज से है? तो ये होता है सैल्मोनेला टाइफी। ये जो सैल्मोनेला है वो सड़े हुए अंडे, सड़े हुए खाने, कंटामिनेटेड फूड वगैरह में या फिर कंटामिनेटेड वाटर में देखने को मिलता है। और टाइफाइड में सिम्टम्स क्या होते हैं? तो हाई फीवर होता है, पेट में दर्द होगा, कमजोरी होगी, सर दर्द करेगा, है ना। इलाज कैसे होता है? तो एंटीबायोटिक से, prevents good hygiene and vaccination. Typhoid can be serious if untreated but it is manageable with prompt medical care.
Which Indian wrestler has been provisionally suspended by the United World Wrestling UWW? ठीक है, किस भारतीय पहलवान को यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा अस्थायी रूप से निलंबित कर दिया गया है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है बजरंग पुनिया जी। क्या कहानी है? तो ऐसा है जो आप समझो, कुछ कुछ टर्म समझ जाओ। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ये तो आपको समझ में आ गया। अब आ जाओ एक दो, इन लोगों का क्या होता है ना, जब भी ये कॉम्पीट करने जाते हैं तो डोपिंग टेस्ट होता है। कौन कंडक्ट करता है? तो national anti doping agency NADA. ठीक है, अब इन्होंने अपना यूरिन सैंपल देने से मना कर दिया, जो भाई साहब हम एंटी डोपिंग में अपना यूरिन सैंपल नहीं देंगे, तो इनको प्रोविजनली डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, जो जाओ भाई नहीं दोगे तो कोई बात नहीं है, जो आप डिस्क्वालीफाइड हो जाओगे। ठीक है, अब यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का मुख्यालय कहाँ पे है? तो वो है लुजैन स्विट्जरलैंड में। ठीक है, और नाडा क्या होता है वो तो हमने आपको ऑलरेडी बता दिया। Which institution has received uh, nine defense tech projects from DRDO? किस संस्थान ने डीआरडीओ के नौ रक्षा तकनीकी परियोजनाएं प्राप्त हुई हैं? जिन तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आईआईटी भुवनेश्वर। ये सिर्फ current affairs है, आप बस इसको जान लो, और इससे जुड़े हुए जो तमाम चीजें हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है as compare to this news. क्या तो डीआरडीओ के चेयरमैन कौन हुए? तो समीर वी कामत, ये आपको पता होना चाहिए। डीआरडीओ के बारे में हम लोगों ने इससे पहले भी जो current affairs वीडियोस हैं उसमें भी हम लोगों ने अच्छे से डिस्कस किया था। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और एस्टेब्लिशमेंट इसकी हुई थी 1958 में। फुल फॉर्म है defence research and development organisation. काम क्या है? तो ये आपको टेक्नोलॉजी डेवलप करता है मिलिट्री के यूज के लिए। ठीक है। Which company partnered with Hockey India for the National Women's Hockey League 2024? किस कंपनी ने राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024 के लिए हॉकी इंडिया के साथ भागीदारी की? तो ये कोको कोला ने किया है दोस्तों। Coca Cola India's Anand foundation, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो इमेज में, उसने हॉकी इंडिया के साथ मिलके पार्टनरशिप किया है 2024 के लिए, और ये पहला ऐसा इसका इन्वॉल्वमेंट है वुमेन हॉकी के लिए नेशनल लेवल पे। ठीक है, और इनका ये जो कैंपेन है उसका नाम है शी द डिफरेंस. ठीक है, तो कोको कोला चाह रहा है जो महिलाएं खेलकूद में सामने आए, supporting women sports in India, ये आपको पता होना चाहिए। और एक और चीज समझ लो, जो हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट कौन है? तो दिलीप तिर्के। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको पता होना चाहिए। Hindon river recently seen in news is a tributary of which river? हाल ही में खबरों में देखी गई हिंडन नदी किस नदी की सहायक नदी है? दोस्तों ये है आपको यमुना नदी की सहायक। ठीक है, अब थोड़ा सा ये समझ लो, ये देखो ये है हिंडन रिवर, क्या हाल बना रखा है, समझ रहे हो, क्या जिंदगी है। लोग अगर इसके आसपास अगर रह भी रहे हैं, अगर कहीं से माइग्रेट होके आए हैं, कमाने के लिए आए हैं, और इस गंदगी में अपने जीवन यापन कर रहे हैं, आने वाले भविष्य यानी बच्चों का जीवन यापन कर रहे हैं, क्या मिलेगा इससे?
हेल्थ तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, है ना, क्योंकि आपका एयर भी पॉल्यूटेड है, वाटर भी पॉल्यूटेड है, फिर बचा क्या, है ना। ये थोड़ा सा दुख की बात है। तो कहानी कुछ इस प्रकार है, जो एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है, उसने क्या किया है, उसने Uttar Pradesh population pollution control board जो है यूपीपीसीबी को बोला है जो तुम एक काम करो, तुम हमको दो वीक के अंदर में सप्लीमेंट्री रिपोर्ट जमा करो जो ये हिंडन रिवर की हालत ऐसी क्यों है, ठीक है। और और उस रिपोर्ट में ये मेंशन होना चाहिए जो तुमने क्या एक्शन लिए हैं म्युनिसिपल बॉडीज को जो कि पॉल्यूट कर रहे हैं इस रिवर को, ठीक है। अब हिंडन रिवर जो है यमुना का ट्रिब्यूटरी है, stretches four kilo, uh, 400 kilometre from Saharanpur to Noida. It becomes highly polluted due to urban, agricultural and industrial waste. तीन प्रकार के वेस्ट आ रहे हैं, ये लोग अर्बन लोग वेस्ट तो डाल ही रहे हैं, एग्रीकल्चर वेस्ट भी आ ही रहा है, इंडस्ट्रियल वेस्ट भी आ रहा है, पानी के कलर देख लो। Earning it the status of dead river by CPCB, Central Pollution Control Board. 2015 में इस रिवर को डेड रिवर इसने मान लिया है। बताइए कितनी दुख की बात है। अब आप समझो, हिंडन एयरबेस आपने सुना होगा, यहीं आसपास है, ठीक है। अब गाजियाबाद में अब चीजों को समझो, ऐसा है जो डेड रिवर क्या होता है। डेड रिवर ये होता है जिसमें कोई भी इकोसिस्टम सरवाइव नहीं कर सकता है। कहने का मतलब ये हुआ इसमें मछली तो नहीं होगी, इसके अलावा और भी जो पानी में होती हैं चीजें जैसे आ, ग्रास वगैरह ये जो होती हैं, जो कि एक्वेटिक जो होता है इकोसिस्टम, वो सरवाइव ही नहीं कर सकता है। तो बच्चा बताओ अब ये कितना डेंजरस है। अब ये समझो जो यहाँ से पानी नीचे सीप करेगा, परकोलेट करते हुए नीचे जाएगा, इसको बोरवेल की सहायता से लोग बाहर निकालेंगे और इसको घर के काम में इस्तेमाल करेंगे, इससे वो बीमार पड़ेंगे, हॉस्पिटल जाएँगे और पूरी की पीढ़ी की पीढ़ी खराब होगी थ्रू बायो एक्यूमुलेशन। ये क्या होता है वो समझो। बायो एक्यूमुलेशन वो हुआ ना जो धीरे धीरे बायोलॉजिकली कुछ चीजें बॉडी में एक्यूमुलेट होती चली जाती हैं। आपने थोड़ा सा जहर आज पिया, फिर और पिया, फिर और पिया, फिर और पिया, इस तरीके से बॉडी में एक्यूमुलेट होता चला जाता है, ठीक है। और ये पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होता जाता है, इसी को बायो एक्यूमुलेशन कहते हैं। अब पीढ़ी दर पीढ़ी कैसे ट्रांसफर होगा एक व्यक्ति के अंदर जो होगा तो, तो देखो ऐसा है जो पीढ़ी दर पीढ़ी तो जहर तो नहीं ट्रांसफर होगा, लेकिन अगर if in case if it causes genetic changes, तो वो जेनेटिक चेंजेस आगे की पीढ़ी में देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो यही कहानी है आ, हिंडन रिवर की, बहुत ही सैड कहानी है। अब थोड़ा सा ट्रिब्यूटरीज को समझ लो, कैसे हमने याद करा था, तरक्की हिंदुस्तान की चाहिए तो सबको बनाओ काबिल। इससे आपको सारे ट्रिब्यूटरीज यमुना के याद हो जाएँगे।
तरक्की से टर्न्स, हिंदुस्तान से हिंडन जो अभी हम लोगों ने चर्चा किया, चंबल चाहिए, हम्म, बेटवा, सबको से सिंध, सॉरी सिंध, और काबिल से केन। ये सारी ट्रिब्यूटरीज हैं यमुना रिवर की। कहाँ से मुझे याद हुआ? तो ये आपके Static GK के कोर्स का पार्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Sonai Rupai Wildlife Sanctuary recently seen in the news is located in which state? Sonai Rupai वन्यजीव अभयारण्य जो हाल ही में खबरों में देखा गया किस राज्य में स्थित है? दोस्तों ये है आसाम में। ठीक है, ये सवालों में क्यों दिख रहा है? सवालों में इसलिए दिख रहा है क्योंकि जैसा कि हमने नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की बात की थी, जो जिसने हिंडन रिवर के लिए यूपी सरकार से रिपोर्ट, सप्लीमेंट्री रिपोर्ट सबमिट करने के लिए बोला है, उसी तरीके से सोनाई रुपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है उस पर भी एनजीटी की नज़र है। वो अकाउंटेबिलिटी देख रहा है जो इस आ, एरिया को बचाने के लिए, सोनाई रुपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को बचाने के लिए सरकार क्या-क्या कदम उठा रही है। सोनाई रुपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी 1998 में अस्तित्व में आया और कहाँ पे है? तो आसाम के सोनितपुर डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक है, ये ग्रेट हिमालयन रेंज है, इसके देखो ये सोनितपुर है, है ना, ये रहा सोनाई रुपाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये काजीरंगा नेशनल पार्क जहाँ पे वन हॉर्न्ड राइनोसोरस देखने को मिलता है। अब थोड़ा सा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में समझ लो। ये एक तरीके से स्पेशलाइज्ड जुडिशियल बॉडी है। दोस्तों पिछले current affairs वाले वीडियो में हमने बताया था जो किस तरीके से स्पेशलाइज्ड एजेंसीज बनाई जाती हैं, जैसे आपको शेयर मार्केट जो हो गए या फिर फाइनेंशियल थिंग्स पे रेगुलेशन को ध्यान में रखते हुए सेबी बनाया गया है ना, उसी तरीके से इन्वायरमेंटल जो जितने भी चीजें हैं चीजें हैं उसके लिए नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बनाया गया है, जिसे जुडिशियल बॉडी का दर्जा दिया गया है। ठीक है, जो कि environmental protection and conservation issues में डील करता है। कब ये बना, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। एनजीटी बना एस्टेब्लिश इन 2010। कैसे याद रखोगे? तो ऐसे याद रखोगे, एनजीटी, टी फॉर टेन। ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो न्यू दिल्ली में है। चेयरमैन जो है ये जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव हैं। इंपॉर्टेंट है, याद होना चाहिए। Which country successfully launched a candle wax powered rocket named SR-75 using liquid oxygen? किस देश ने तरल ऑक्सीजन का उपयोग करके SR-75 नामक मोमबत्ती मोम से चलने वाले रॉकेट का सफलतापूर्वक लॉन्च किया? दोस्तों ये किया है जर्मनी ने, और ये देखने में भी मुझे मोमबत्ती ही लग रहा था। ठीक है, तो ये थोड़ा सा समझो ऐसा है, जर्मन कंपनी का नाम है हाई इम्पल्स। ठीक है, उसने क्या किया है, जो candle wax powered rocket named SR-75।
का इस्तेमाल किया है, जिसमें लिक्विड ऑक्सीजन बेसिकली इंजन में यूज होता है। लिक्विड ऑक्सीजन यूज पहले से भी होता आया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ये कैंडल वैक्स पावर्ड रॉकेट है ये, ठीक है, ये आपको बस पता होना चाहिए। और लॉन्च कहाँ से हो रहा है, तो यहाँ पे कुनीबा टेस्ट रेंज कहाँ पे है, तो साउथ ऑस्ट्रेलिया में है, ठीक है। और ये थोड़ा सा इनोवेटिव इसीलिए है क्योंकि ये पैराफिन वैक्स का इस्तेमाल एज ए फ्यूल कर रहा है। किस लिए? क्योंकि ये सेफ है, चीप है, ऑल्टरनेटिव है ट्रेडिशनल रॉकेट फ्यूल्स के माध्यम से, ठीक है। तो एस आर सेवेंटी फाइव आपको पता होना चाहिए। ये काम क्या करेगा, तो छोटे-छोटे सैटेलाइट, सैटेलाइट्स लेके आसमान में जाएगा, है ना। Which country coast is set to be hit by cyclone Hidaya, ठीक है, नाम आपको पता होना चाहिए, फ्रॉम द इंडियन ओशन। देखो दोस्तों ऐसा है, जो गर्मी बढ़ रही है, है ना, अब साइक्लोन आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे, तो आपको अब उसके नाम भी, अ, आते रहेंगे, तो फिर आपको नाम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के हिसाब से आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में साइक्लोन पे नाम तो अक्सर पूछते हुए दिखाई देते रहते हैं, है ना। हिंद महासागर में चक्रवात हिदाया से किस देश का तट टकराएगा, तो दोस्तों ये टकराएगा तंजानिया से, ठीक है। अब थोड़ा सा हिदाया जी के बारे में समझ लेते हैं। देखो ऐसा है, जो हाल ही में सीवियर स्टॉर्म आया, साइक्लोन हिदाया जो है वो तंजानिया के कोस्ट से टकराएगा। कहाँ पे, तो दार एस सलाम, इंडियन ओशन में। The severe storm named after the Arabic word guidance, Hidaya का मतलब गाइडेंस होता है, अरबिक वर्ड है, possesses a potential threat to the Tanzania's coastal areas, ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब थोड़ा सा साइक्लोन्स के बारे में समझो। ऐसा है, देखो ये वर्ल्ड मैप है, वर्ल्ड मैप में ये जो पट्टी आपको दिख रही है ये ट्रॉपिकल एरियाज हैं। क्या है? ट्रॉपिकल एरियाज। और ये ट्रॉपिकल एरिया में यहाँ पे देखो, ये साउथ ईस्ट एशिया वगैरह जो है, साउथ चाइना सी में, इसको टाइफून के नाम से बुलाते हैं। किसको? साइक्लोन को, ठीक है। टाइफून साइक्लोन एक ही नाम है। उसके बाद ये जो साइक्लोन कहाँ बुलाया जाता है, तो यहाँ पे इंडियन ओशन में, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे साइक्लोन बुलाते हैं। फिर अगर ये ऑस्ट्रेलिया पहुँच जाता है तो इसको विली विली कहते हैं, ठीक है, जैसा कि आप यहाँ इमेज में देख सकते हो। और अगर ये यूएस के साइड पहुँच जाता है, ये नहीं पहुँच जाता, मतलब यूपी यूएस के साइड में अगर, अ, साइक्लोन्स आते हैं उसको हरिकेन बुलाते हैं, ठीक है। तो हरिकेन, विली विली, अ, साइक्लोन, टाइफून सब एक ही चीज के नाम है, एक ही फेनोमेनन के नाम है जो आपको यहाँ पे दिख रहा है इमेज में, ठीक है। अ, साउथ चाइना सी में टाइफून, अ, वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में विली विली, अ, यूएसए रीजन में हरिकेन और इंडिया में साइक्लोन, ठीक है। अब ये देखो क्या है, ये कट्टू पूव कुरुनिल्ला, कट्टू पूवम कुरुनिल्ला, अगर मैं सही प्रोनाउंस कर रहा हूँ, a rare tree species was recently rediscovered in which region of India. दोस्तों इसका सही उत्तर है वेस्टर्न घाट।
अब ऐसे सवाल अगर आपको दिखें तो आप ऐसा ये सब पहले यूपीएससी में पूछा करते थे और अभी भी हिंदू इंडियन एक्सप्रेस वगैरह में तो आता ही है न्यूज़, और बच्चे जमा करते हैं जब भाई कहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में सवाल ना आ जाए। दोस्तों इसका सही उत्तर है वेस्टर्न घाट। और कभी भी ऐसे सवाल अगर आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में दिख जाए तो समझो जो कौन सा एरिया ऐसा हो सकता है जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी ज्यादा है, ठीक है। ये तो तब आप इस्तेमाल करोगे जब आपको आंसर नहीं पता है तब, ठीक है। जैसे वेस्टर्न घाट हो गया, अंडमान निकोबार हो गया, मेघालय हो गया, वहां पे थोड़ा सा स्पीसीज वगैरह डिस्कवर ज्यादा होती हैं। अब ऑप्शन में आपको दे देगा बिहार, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तो फिर आप आसानी से इसको एलिमिनेट कर सकते हो, ठीक है। अब थोड़ा सा ये समझ लेते हैं क्या है ये। तो 140 साल बाद एक आ, आपको एक रेयर ट्री स्पीसीज मिला है। कहाँ पे मिला है? तो वेस्टर्न घाट में दिखा है, ठीक है। और वेस्टर्न घाट के बारे में बात कर लेते हैं, जो इसका कोस्ट जो है गुजरात से लेके तमिलनाडु तक पूरा फैला हुआ है। Major watershed sources rivers like Godavari, Krishna जो है यहीं से निकलते हैं। कंजर्वेशन की बात कर लें तो यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, न्यूमरस नेशनल पार्क्स है, Silent Valley, Periyar tiger reserve, ये सारे वहीं पे हैं। इसके अलावा वेस्टर्न घाट अपने आप में एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी है, ठीक है दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, हमने ऑलरेडी बता रखा है Static GK वाले कोर्स में। Recently where was 19th session of United Nations Forum of Forests held? हाल ही में वनों पर संयुक्त राष्ट्र मंच यूएनएफएफ का 19वां सत्र कहां आयोजित किया गया? दोस्तों ये आयोजित किया गया है न्यूयॉर्क में, बस इतना आपको पता होना चाहिए। The 19th UN Forum on Forest convened recently in New York, aiming to foster global forest management, conservation and sustainability. अब ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ है 2000 में अंडर इकोसॉक। ये आपको पता होना चाहिए इकोसॉक क्या है। इकोसॉक का फुल फॉर्म है Economic and Social Council, United Nations का पार्ट है ये, ठीक है दोस्तों। Which country did Magnus Carlsen represent in the 2024 Super Bet Rapid and Blitz Poland? दोस्तों अगर ऐसे सवाल दे दे तो आपको कुछ कुछ चीजें पता होनी चाहिए, जो मैग्नस कार्लसन कौन से खेल से संबंधित हैं ये, या फिर Super Bet Rapid and Blitz Poland ये क्या है, कौन सा प्रतिस्पर्धा है, कौन सा कंपटीशन है, किस गेम से बिलोंग करता है। दोस्तों सबसे पहले इसका आंसर समझो, यह है आंसर नॉर्वे, ठीक है। ये व्यक्ति है मैग्नस कार्लसन। मैग्नस कार्लसन जो है वर्ल्ड का नंबर वन चेस प्लेयर है, represented Norway in 2024 Superbet Rapid and Blitz Poland tournament. ये व्यक्ति कौन है? तो ये है आर प्रज्ञानंदा। हाल ही में न्यूज में देखने को मिलता है। मतलब क्या है वो भी बताता हूँ। तो मैग्नस कार्लसन के बारे में पहले समझो। Magnus Carlsen is one of the greatest chess player in the history, known for its record breaking achievement and influential role in promoting chess world wide. और हमारे यहाँ जो कुछ चेस के खिलाड़ी अभी उभर के आए हैं, विश्वनाथन आनंद तो अब थोड़े से पुराने हो गए, तो अब नए नए जो लोग आए हैं जिसमें से आर प्रज्ञानंदा, इस इस बच्चे ने बहुत ही ज्यादा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अपनी जगह बना ली है। उसके बाद डी गुकेश, निहाल सरीन, रौनक सदवानी, ये सारे नाम चेस प्लेयर्स के हैं जो आपको पता होना चाहिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। What is the theme of World Migratory Bird Day 2024? विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 2024 का uh, विषय क्या है? बहुत ही अच्छा विषय है जिसका नाम है इंसेक्ट्स यानी कि कीड़े। ये थोड़ा यूनिक सवाल है। The theme for World Migratory Bird Day 2024 is insects. This year campaign will focus on highlighting the vital role that insects play in the lives of the migratory birds. ठीक है, इंसेक्ट्स के अलावा ऐसा है, ये समझो जो वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे जो है वो ग्लोबल कैंपेन चला था, कब? 11 मई से लेके अक्टूबर 2024 तक चलेगा। ये आपको पता होना चाहिए, जिसमें bird festivals, educational programs, exhibition वगैरह, बर्ड वॉचिंग एक्सरसाइजेज वगैरह किए जाएंगे। Who has won the 30th Sultan Azlan Shah Hockey Trophy 2024? तीसवीं सुल्तान अजलान शाह हॉकी ट्रॉफी 2024 किसने जीती है? दोस्तों ये सब सवाल आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। तो ये जीता है जापान ने। कभी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये डायरेक्ट सवाल आ सकता है। इसके अलावा ये भी आ सकता है जो सुल्तान अजलान शाह ट्रॉफी किससे रिलेटेड है, किस गेम से रिलेटेड है, इससे भी ऐसे भी सवाल आ सकते हैं। तो जापान, जापान जो है उसने जीता है सुल्तान अजलान शाह हॉकी ट्रॉफी। किसको हराया? तो पाकिस्तान को हराया है। सुल्तान अजलान शाह स्टेडियम कहाँ पे है? तो ये मलेशिया में है दोस्तों, ठीक है। और ये हमारे एशिया में one of the prestigious hockey tournament conduct कराया जाता है। India has won the Sultan Azlan Shah Trophy 5 times. 5 बार हम लोगों ने जीता है ये, 1985, 91, 1995, 2009 और 2010 में। हर 2 साल पे ये होता है। कब से? 1983 से किया जा रहा है, ठीक है। और ये कौन थे Sultan Azlan Shah? The trophy is named after the former Sultan of the state Perak Malaysia, Sultan Azlan Shah, ठीक है। Who has become the first Indian male wrestler to qualify for the 2024 Paris Olympics? 2024 Paris Olympic के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने? तो दोस्तों ये बने अमन सहरावत। ये नाम आप जान लीजिए, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। अमन सहरावत ने इतिहास लिख दिया और पहले ऐसे भारतीय रेसलर बने जो जिन्होंने 2024 पहले ओलंपिक्स पेरिस ओलंपिक में जगह बनाई, ठीक है। अभी और भी आएंगे लेकिन पहले इन्होंने ही जगह बनाई है। With which country did India sign a 10-year bilateral contract to operate the Chabahar port? दोस्तों चाबहार पोर्ट से सवाल अक्सर आते हैं, जाते हैं, आते हैं, जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, ठीक है, क्योंकि जब भी ये न्यूज में आता है तो सवाल आते आने लग जाते हैं, जब भी ये न्यूज में नहीं आता है तो सवाल आने बंद हो जाते हैं। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए किस देश ने के साथ भारत ने चाबहार बंदरगाह संचालित करने के लिए 10 साल के द्विपक्षीय अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। दोस्तों ये ईरान ने किए हैं, ठीक है। India recently signed a 10-year agreement with Iran to develop and manage the Chabahar port. This is the first time India will take over the management of an overseas port. ये रहा, देखो ऐसा है, ये पाकिस्तान है, देखो ये हमारा इंडिया है।
ठीक है, यहाँ पे कांडला पोर्ट है, ठीक है, और ये पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान ने बनाया ग्वादर पोर्ट चाइना की मदद से, ये रहा, और हमने ठीक बगल में ईरान में बना दिया चाबहार पोर्ट, ठीक है। और ये बनाया किस लिए वो भी समझाता हूँ मैं, ठीक है। अब उससे पहले ये समझो, it is a deep deep water port located in Iran Sistan Baluchistan province. ये बलोच, ये पूरा का पूरा एरिया बलोच एरिया है। It is on the Gulf of Oman at the mouth of the Strait of Hormuz. ये गल्फ ऑफ ओमान में है और स्ट्रेट ऑफ होर्मुज ये रहा, ठीक है। It is only Iranian port having direct access to the Indian Ocean and consist of the two separate ports called Shahid Beheshti and Shahid Kalantari. ये दोनों पोर्ट्स हैं, इसके दो सेपरेट पोर्ट्स हैं। अब समझो स्ट्रेटेजिकली ये हमने क्यों किया, ठीक है। ऐसा है, ये देखो ये हमारा भारत है और हमें अपना माल पहुंचाना है अफगानिस्तान। कैसे पहुंचाएँगे? यहाँ पे तो समझो चाइना का भी कब्जा है, पाकिस्तान भी ऑक्यूपाई कर रखा है, कैसे जाओगे? तो ऐसा है, अब यही रास्ता है जो आप यूरोप में एंट्री मारोगे आ, अगर बाय रोड। तो आप एक काम करो, पाकिस्तान ने क्या किया है, जो अपना यहाँ पे प्रेजेंस दिखाने के लिए ग्वादर पोर्ट बना दिया। ये देखो जैसे यहाँ है ना, ग्वादर पोर्ट बना दिया इसने चाइना की मदद से। तो हमने भी क्या किया, ईरान के साथ पार्टनरशिप किया और यहाँ पे चाबहार पोर्ट बना दिया। अब इसके कारण क्या होगा, जो हमारा माल सीधे यहाँ से जाएगा जहाज से और यहाँ से कंटेनर पे लोड होगा, आ, इस पे ट्रक वगैरह पे लोड होगा और सीधा यूरोप निकल जाएगा अफगानिस्तान होते हुए, है ना। तो ये पूरा का पूरा एरिया आपको सेंट्रल एशिया का जो एरिया है, उज्बेकिस्तान, तजाकिस्तान, कजाकिस्तान, ये सारे अब हम लोग यहीं से डील कर देंगे, समझ रहे हो। तो एक अच्छा सा एक रूट डेवलप हो जाएगा। लेकिन होता क्या है, जो यहाँ पे थोड़ा सा विवाद रहता है, इसके कारण से इसकी डेवलपमेंट कभी-कभी रुक जाती है और इसी कारण से ये न्यूज में आना बंद हो जाता है या फिर न्यूज में आना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्या है वो समझ लिया आपने। इंडिया यहाँ रहा, पाकिस्तान यहाँ रहा, ग्वादर पोर्ट पाकिस्तान का, चाबहार पोस्ट ईरान का, आ, पोर्ट ईरान का, जहाँ पे हम लोग का कंट्रीब्यूशन लगा हुआ है। और ये गल्फ ऑफ ओमान है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो स्ट्रेट है उसका नाम है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये भी आपको पता होना चाहिए। Recently where was the World Hydrogen Summit and Exhibition 2024 held? हाल ही में विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 कहाँ आयोजित की गई थी? दोस्तों ये रॉटरडैम नीदरलैंड में आयोजित की गई थी। वर्ल्ड हाइड्रोजन समिट 2024 जो है वो 13 मई से लेके 15 मई तक रॉटरडैम नीदरलैंड में किया गया था। और यहाँ पे अब ये न्यूज क्यों बन रहा है? न्यूज इसलिए बन रहा है क्योंकि हमने अपना पहला पवेलियन यहाँ पे बनाया है, ठीक है, अपना अपना, ठीक है, ओन, <laughs> ये इंपॉर्टेंट है। और किसके द्वारा? तो Ministry of New and Renewable Energy के द्वारा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यही आपको पता होना चाहिए। Recently who won the silver medal at the Asian trampoline gymnastic championship? देखो दोस्तों, ऐसा जिम्नास्टिक चैंपियनशिप तो आपने सुना ही होगा, लेकिन अब ट्रैम्पोलिन, ट्रैम्पोलिन क्या होता है, इस तरीके से लगा हुआ होता है, आ, ये रबर पे लोग बच्चे उछलते हैं ना, ये इसको ट्रैम्पोलिन कहते हैं। हाल ही में एशियाई ट्रैम्पोलिन जिम्नास्टिक चैंपियनशिप में रजत पदक किसने जीता?
ये सृष्टि खंडागले जो है उन्होंने जीता है, यही है ये महिला, और इन्होंने इतिहास रच दिया है, जो पहली इंडियन है जिन्होंने Asian trampoline gym gymnastic championship में आपको मेडल जीता है। ठीक है, कुछ और चीजें समझ लो। दीपा कर्माकर जो थी वो फर्स्ट इंडियन जिम्नास्टिक्स थी जो ओलंपिक्स के लिए उन्होंने कम्पीट किया था। Indian gymnast include Pranati Nayak, Aruna Reddy and others showcased strong performance, highlighted the progress and talent within the Indian gymnastics community. Which day declared as World Football Day by the UN recently? हाल ही में संयुक्त राष्ट्र द्वारा किस दिन को विश्व फुटबॉल दिवस के रूप में घोषित किया गया? दोस्तों ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है, ये आपको पता होना चाहिए। ये इस लेक्चर का लास्ट सवाल है, ये है ट्वेंटी फिफ्थ मई। थोड़ा सा ये समझ लो। The UN General Assembly comprising 193 members, ये तो आपको पता है, passing a resolution to designate May twenty fifth as a World Football Day annually. ठीक है, और ये रेजोल्यूशन किसके द्वारा लाया गया? तो लीबिया के जो यूएन एम्बेसडर हैं ताहिर एल सोनी, उन्होंने ये रेजोल्यूशन असेंबली में लेके आया। अब थोड़ा फीफा के बारे में समझ लो। ऐसा है जो फीफा 21 में 1904 में, बहुत पुराना है, उस समय में फाउंड हुआ। इस कहाँ पे? पेरिस में। हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। प्रेसिडेंट कौन है? तो Gianni Infantino. World football day कब है? तो ट्वेंटी फिफ्थ में, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ वीक टू में वीक टू के current affairs खत्म। अब मे वीक थ्री के current affairs आपको देखने को मिलेंगे जल्द। दोस्तों आपको बता दें जिसमें हमने फालतू फालतू के बहुत सारे सवाल नहीं लिए हैं, क्योंकि एक तो वो आपके दिमाग में स्टोर नहीं रहेंगे। अगर मैं आपको कहूं जो किस प्राइवेट कंपनी के किस सब्सिडरी कंपनी ने किस सीईओ के किस सेक्रेटरी को बदला, वो नहीं आएगा आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, है ना। लेकिन आपको current affairs में अक्सर देखने को मिल जाएंगे, तो फिर कोई फायदा नहीं है ना उस पर आप अपना दिमाग खर्च करो, वो आना है नहीं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, पहली चीज ये। और दूसरी बात ये, जो इम्पोर्टेंट है वही पढ़ो, कम पढ़ो, क्रिस्प पढ़ो और बार बार रिवाइज करो, यही की होता है एग्जाम को क्रैक करने के लिए, है ना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।